Hello everyone, welcome to this channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं इस वक्त आपके माइंड में जो भी पर्सन चल रही हैं, आज रात वो आपको लेके क्या फील करने वाले हैं। टाइमलेस रीडिंग है, जब आप इसे देख रहे होंगे तभी आपसे रेजोनेट होगी एंड मैटर नहीं करता आपकी राशि के हैं किस जेंडर के, अगर एनर्जी हिसाब से मैच करती है दैट मीन्स रीडिंग आपके लिए है। ऑल ज़ोडिएक साइन रीडिंग है, फिर भी जो साइन हाईलाइट होंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगी। general reading है, जितने मैसेजेस रेजोनेट उतने लीजिएगा, बाकी को स्किप कीजिएगा। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेके प्रभु का नाम, जय siyaram। So first card we have trust. So भाई वैसे भी देखा जाए तो रिलेशनशिप में पहले नंबर पे अगर जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो है ट्रस्ट। इट्स वेरी वाइटल। तो आपके जो पर्सन हैं वो आप पर <laughs> let me check, मेरे को चेक करना पड़ेगा, ये आप पर ट्रस्ट करना चाह रहे हैं या इनको ट्रस्ट इश्यूज हो रहे हैं। ये ट्रस्ट क्या है, ये इनको आप पर धीरे धीरे ट्रस्ट हो रहा है या धीरे धीरे विश्वास उठ रहा है। हो सकता है डिस्टेंस में ऐसा हो, लेकिन देखते हैं क्या है। सो, क्या है भाई, ये आप पे ट्रस्ट करना चाह रहे हैं, ट्रस्ट बढ़ रहा है आप दोनों के बीच या घट रहा है। ओके, जय siyaram। वाह, किंग ऑफ कप्स। भाई आप पर विश्वास किया जा रहा है। पहले जो आपकी पर्सन आप पर विश्वास नहीं करते थे, लोगों की बातों में आ जाते थे, आ, हर कोई इनको इन्फ्लुएंस कर देते था आप, आपके अगेंस्ट, और ये इनका ब्रेन वॉश भी हो जाता क्योंकि इनोसेंट थे ना। तो अब क्या है, ये धीरे धीरे ट्रस्ट करने लगे हैं। और ये एक स्पेसिफिक मैसेज है, अगर आप लोगों ने पास्ट में इनको, अ, किसी सोल कनेक्शन के बारे में इनको बताया या समझाया कि देखो सोल कनेक्शन भी होते हैं, सोलमेट ट्विन फ्लेम लाइक है ना, तो वही ऐसे कनेक्शन होते हैं ये जो। तो आपके जो पर्सन है ये क्या कर रहे हैं, अ, अब धीरे धीरे इनको विश्वास हो रहा है, धीरे धीरे फील कर पा रहे हैं कि शायद ये जो कनेक्शन है ये कुछ अलग हटके ही है, ये सोल का कनेक्शन है। Yes definitely, again confirmation, projections का कार्ड है, प्रोजेक्शन। और ये जो है, अम, ये कार्ड मुझे बताता है ट्विन फ्लेम की वाइब देता है, ये मिररिंग एनर्जी है। सो ये सोलमेट भी हो सकते हैं। सो देखो, अ, आपकी जो पर्सन ये फील कर पा रहे हैं कि आप सेम टू सेम इनके हैं, आप इनकी, अ, आत्मा से कनेक्टेड हैं, आप इनको मिरर करते हैं। कहीं ना कहीं ये आपके अंदर अपना अक-, अक्स बोलते हैं ना, अक्स देख पाते हैं। मतलब आप हूबहू इनके जैसे, चाहे आदतें अलग-अलग होंगी, लेकिन हाँ, अ, ये ऐसा फील करते हैं कि आप इन्हीं के जैसे हैं। ओके, शेयरिंग का कार्ड है, ये बताता है, सॉरी फ्लावरिंग का कार्ड है, ये बता रहा है कि, अ, आपके साथ जो ये कनेक्शन जो फील कर पाते हैं, मतलब वो नहीं होता, अ, देखो हमारे साथ होता है ना, जैसे हम किसी पर्सन को देखते हैं, जैसे, जैसे हमारा बहुत ज़्यादा डीप कनेक्शन होता है, हम जैसे उसे देखते हैं तो हम फूल की तरह खिल जाते हैं, हमारा चेहरा खिल जाता है। तो ये वो कनेक्शन है। आपके पर्सन जब जब आपको देखते हैं तो ये खिल जाते हैं, इनका चेहरा खिल जाता है। Yes that one I need, यही है जिसकी मुझे ज़रूरत थी, मुझे ज़रूरत है, ठीक है। नेक्स्ट ओके, मैच्योरिटी का कार्ड है। सो धीरे धीरे आपके पर्सन मैच्योर हो रहे हैं। अगेन सेम uh, हमें मैसेजेस पिक हो रहे हैं। देखिए ट्रस्ट है, धीरे धीरे विश्वास बढ़ रहा है आपके प्रति और धीरे धीरे ये मैच्योर भी हो रहे हैं, धीरे धीरे चीज़ों को समझ रहे हैं। पहले जहाँ ये इमेच्योरिटी दिखाते थे, पहले जहाँ इन uh, इनको डाउट होते थे, आपके ऊपर डाउट करते थे, कनेक्शन पे डाउट करते थे, अब उस डाउट से बाहर निकल के ये धीरे धीरे मैच्योरिटी की तरफ जा रहे हैं, चीज़ों को समझ रहे हैं, आपको समझ पा रहे हैं। ये जो सेलिब्रेशन का कार्ड है ये ये भी बताता है कि अपकमिंग फ्यूचर में आप दोनों का यूनियन हो, बट यहाँ पे मुझे थर्ड पार्टी का डाउट था और वही निकला। ये थर्ड पार्टी इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो थर्ड पार्टी है यहाँ पर, और ये एक ऐसी लेडी मुझे दिख रही है या फिर ये एक एनर्जी है गाइस, ज़रूरी नहीं है कि लेडी ही हो, ये ऐसी एनर्जी है जहाँ एक इंसान बहुत बहुत शांत स्वभाव वाला दिखता है, मतलब ऐसा नहीं है ना फेस से बड़े इनोसेंट दिखते हैं और माइंड मतलब इतना शार्प उनका दिमाग होता है, मतलब वो जिसको बोलते हैं ना बहुत ज़्यादा चालाक होते हैं, चंट जिसको बोलते हैं <laughs> वो है ये, है ना। तो ये वो वो थर्ड पार्टी है। कोई है इनकी लाइफ में कोई ऐसी ऐसी एनर्जी जो अपना काम निकलवाना चाहती है, जो बहुत मिस्टीरियस है, बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस है, जो भनक नहीं पड़ने देती आपकी पर्सन, चाहे कितनी मैच्योरिटी आ जाए इनके अंदर, लेकिन ये उनको कभी भाप नहीं पाएंगे, उनके इरादों को नहीं भाप पाएंगे, क्योंकि वो खेले पड़े हैं, क्योंकि वो उन्होंने दुनियादारी देख रखी है, क्योंकि वो उनके पास बहुत ज़्यादा ज्ञान है, उन्होंने पूरी दुनिया का ज्ञान ऑब्जर्व करके रखा है, इनसे ज्ञानी कोई नहीं है, ऐसा इनको लगता है। बट वही बात है, डिवाइन टाइम का आ, की बात है, जैसे डिवाइन टाइम आएगा सबके असली चेहरे भी आएंगे, सब सामने आएगा, सो डोंट वरी। यहाँ पे ओके <laughs> मैंने वो बाय मिस्टेक बोला था ना मैंने कि शेयरिंग का कार्ड टोटलिटी, ओके आपसे कुछ शेयर करना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं कि आपके बिना ये कितने अधूरे हैं। टोटलिटी का कार्ड मुझे ये बताता है कि आप दोनों मिलके कंप्लीट हैं, आप अलग अलग हैं तो आप अधूरे हैं। ए अजनबी तू भी कभी आवाज़ दे कहीं से, मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, मैं यहाँ टुकड़ों में जी रहा हूँ, तू कहीं टुकड़ों में जी रही है। बहुत ब्यूटीफुल सॉन्ग है। इनको ऐसा लगता है कि आप भी इनसे दूर रह के टुकड़ों में जी रहे हैं, मतलब आ, ऐसा नहीं कि भाई भाई टुकड़ों में जीना मतलब अधूरा, अधूरे हैं आप, अधूरे ये हैं, आपके बिना अधूरे आप हैं। ओके, एक्सपीरियंस का कार्ड आ गया। Okay and bottom of the deck की एनर्जी भी देखनी पड़ेगी क्या है गाइडेंस। ओके सो कहीं ना कहीं यूनिवर्स इनको गाइड भी कर रही हैं और इनको नए नए एक्सपीरियंस दिए जा रहे हैं। ऐसा समझ लीजिए कि ये बहुत कुछ एक्सपीरियंस कर रहे हैं, यूनिवर्स इनको नए नए एक्सपीरियंस दे रहे हैं। मतलब हर सिचुएशन, हर छोटी से छोटी चीज़, हर छोटे से हर कोई इंसान मान लीजिए, कोई पर्टिकुलर पर्सन, कोई पर्टिकुलर सिचुएशन इनको और टीच करके जा रही है, एक्सपीरियंस ले रहे हैं ये, ठीक है। तो यूनिवर्स इनको गाइड भी कर रही है कि देखो जब सिचुएशन ऐसी हो तो आपको क्या एक्शन लेना चाहिए, है ना। अगर आपने ये एक्शन लिया तो उसका परिणाम फिर ये है। तो इनको समझाया जा रहा है, इनको गाइडेंस भी दी जा रही है, सही राह ये चुने। सोरो का कार्ड आ गया। सो अल्टीमेटली ये आपके गम में दुखी हो ही गए आखिरकार। जो आप चाहते थे वो हो गया। आप चाहते थे कि आपकी याद में अकेले बैठ के आपको मिस करें और ऐसे सर पकड़ के बैठे कि हाय मैंने क्या कर दिया, मैंने मेरे पर्सन को खो दिया, मैं मेरे पर्सन के पास वापस जाना चाहता हूँ, है ना। ये मुझे पता है, ऐसा ही है ना। बड़े खुश होते हो जब ये ऐसी एनर्जी आती है। नथिंगनेस लाइक अगेन कुछ नहीं है। ये सॉन्ग ज़रूर सुनिएगा, सोरो का कार्ड विद नथिंगनेस का। तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है कि माना ये महफिल जवां है हँसी है। बहुत ब्यूटीफुल सॉन्ग है। यही हालत आपकी पर्सन की, बहुत अकेले पड़ गए हैं, बहुत दुख में हैं, आप दोनों के बीच आए डिस्टेंस से दुखी हैं, आप दोनों के बीच जो भी दूरियां भी हैं, जो भी सिचुएशन अभी है, इससे बिल्कुल खुश नहीं है। लाइफ में डार्कनेस ही डार्कनेस है, अंधेरा हो चुका है इनके जीवन में। अभी प्लीज़ आप लोग ये मत बोलना अंधेरा कायम रहे, ठीक है, नहीं होगा, सवेरा भी होगा, अंधेरे अंधेरे के बाद सवेरा ही होता है। Okay so you are my heaven on earth. ये आपसे कहना चाहते हैं कि आप इनका स्वर्ग हैं, आप ही इनको पकड़ के लेके स्वर्ग की तरफ लेके जाएंगे। अभी तो ये हेल में पड़े हैं। Take my hand, my heart, my soul, because it's meant for you. सब कुछ इनका ले लो क्योंकि ये आप ही के लिए है, आप ही के लिए बनी है ये। I am addicted to you, don't go, please इन्हें छोड़ के मत जाना क्योंकि ये आपसे एडिक्टेड है, इनको आपकी लत लग चुकी है। नेक्स्ट है thank you for loving me. बहुत ग्रेटिट्यूड शो कर रहे हैं, बहुत ऐसा फील कर रहे हैं कि आपने इनको चूज़ किया, thank you, आपने हमें चूज़ किया। For the first time in my life, I don't have to try to be happy. When I'm with you, it just happens. Life में पहली बार ये आ, इनको एफर्ट नहीं डालने पड़े खुश होने के लिए, इनको आ, क्या बोलते हैं जद्दोजहद, हाँ कुछ ऐसा ही वर्ड है ना ये, वो नहीं करनी पड़ी, मेहनत नहीं करनी पड़ी। मतलब जब जब ये आपके पास होते हैं ऑटोमेटिक ये खुश हो जाते हैं। Nobody knows me better than you. कोई इनको इतना नहीं जानता जितना आप इनको जानते हैं, इनको समझते हैं, अंडरस्टैंडिंग बताता है ये। I am lucky to have you in my life. बड़ा प्यार आ रहा है आपके ऊपर, बड़ा एडमायर कर रहे हैं आपको। आप इनकी लाइफ में आए, खुद को बहुत लकी फील कर रहे हैं कि आप इनकी लाइफ में आए और आपने इनको चूज़ किया। हो सकता है आपके पास और भी ऑप्शंस थे बट आपने इनको चूज़ किया। So they are very thankful to you right now, बहुत खुश हैं। सो, अब एक एहसान और कर दो इनके ऊपर, इनसे अगर ये आपकी तरफ आए तो इनको हैप्पी हैप्पी एक्सेप्ट कर लेना, ठीक है? क्योंकि कर्मा अपना रोल प्ले कर चुके हैं। सॉन्ग है तुझे कैसे पता ना चला। ये ये सॉन्ग जो है ये मुझे आज ऐसे फीलिंग दे रहा है कि इनको रिग्रेट हो रहा है, ये फील कर पा रहे हैं कि अ, इन्होंने कि आपने इनको बहुत समझाया अपने प्यार के बारे में कि समझो मेरे प्यार को, तुम्हें कैसे पता नहीं चला मेरे प्यार के बारे में। और अब जब ये धीरे धीरे समझ पा रहे हैं तो तरस रहे हैं आपको एक नज़र देखने के लिए। तरसती है निगाहें मेरी, तकती है राहें तेरी, चाहिए पनाह तेरी, ये कैसे मैं बताऊँ तुझे, सोती नहीं आँखें मेरी, कटती नहीं रातें मेरी। ओके, सो यूनिवर्स की तरफ से गाइडेंस है family emotional support. At present time आपकी जो फैमिली है आ, आ, वो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए। ओके, आपको अपनी फैमिली के साथ बैठ के थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहिए, उनकी बातें सुनिए, कुछ अपनी बातें कहिए, बट आपको इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। ओके, बट आपको इनके साथ टाइम स्पेंड करना है। हमेशा बाबू सोना बाबू सोना करते नहीं रहना, ठीक है? हाँ, बाबू सोना तो अभी आए हैं, फैमिली तो पहले से थी। नेक्स्ट कार्ड है डिवाइन टाइम, महाकाल का कार्ड है। ये है कि अभी आपकी लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है ना, वो आपके हाथ में नहीं है, ना ना आपके पार्टनर के हाथ में है। ये इसमें डिवाइन टाइम वर्क कर रहा है आपके कनेक्शन में। सो जब डिवाइन टाइम आएगा तब आप रिकनसाइल कर जाएंगे या आप यूनियन में आ जाएंगे, बट वो होगा डिवाइन टाइम पर। तो हाथ पैर चलाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आप इतना काम करो, जो लोग आपको प्रायोरिटी दे रहे हैं, आपके आसपास के लोग जो आपके टाइम के लिए तरस रहे हैं, थोड़ा सा उनको भी टाइम दो। एनी टाइम बाबू सोना बाबू सोना करते रहते हो, बाबू सोना को तो बड़ा चेज़ किया, अभी फैमिली के लिए टाइम नहीं है आपके पास, ज़्यादा भाव खाने की ज़रूरत ना है, उनको भी टाइम दो थोड़ा। सो गाइस, ये थी छोटी सी रीडिंग, होप आपसे रेजोनेट की है। रेजोनेट किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करना ना भूलिए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ठीक है, अपना ख्याल रखें। जय siyaram।